अंग्लो एंग्या नियूज सच की तहत्र आईए नज़र डालते हैं दिन भर के तमाम बड़ी ख़बरों के तरफ ख़बरों से चुड़े रहने के लिए बने रहे हैं अंग्लो एंग्या नियूज के साथ ख़बरी महराजपुर कानपुर नगर के थाना साड़ छेतर से जहां पैत्रक जमीन को लेकर पारिवारी जनों ने महिला और उसके पुत्र के साथ की मारपीट सार थाना चेतर के पासी खेड़ा गाउं में चमीन को लेकर परिवारी जिन्नों ने एक महिला उसके पुत्र के साथ मारपीट की मारपीट की वजह से महिला गम पुत्र को गंबीर चोटे आई हैं वेहिं घायल महिला ने साढ़ थाना में पहुंच कर प्रात्ना पत्र देते हुए नियाय की मांगी है। मिली जानकारी के अनुसार साड़ थाना चेत्र के पासी खेड़ा गाव निवासी जय देवी पतनी रामसर को गाव में पैत्र घूम मिली है जो की पासी खेड़ा गाव में है जिसको लेकर उनके परिवारिक चेचेरे भाईयों में बिवाद चल रहा है और परिवारिक चेचे महिला के मना करने पर उस बेक्ति ने धमकी देते हुए देख लेने की बात कही शाम की वक्त महिला नौ बज़े सौच के लिए गई थी तभी कुलदीब, विनोद, कुलदीब के पत्नी ने रास्ते मिलकर उनके साथ मारपीट की और उनने घसीट कर अपने घर ले गए जहां उक्त लोगों ने दोबारा महिला के साथ मारपीट की, शोर सुनकर उसका पुत्र सरोज बचाने आया, तो उन सभी लोगों ने उसके साथ भी मारपीट की सूचना गाउं प्रधान को दी गई, मौके पर पहुंचे प्रधान ने गायल को छेत्रिय डॉक्टर से प्राथमी को उप्चार कराने को कहा जब महिला अपने पुत्र के साथ डॉक्टर से इलाज के लिए जा रही थी, तभी रास्ताय मिले, शभी उक्त लोगों द्वारा दोबारा उसके साथ मारपीट की गई, जिससे महिला का सर फट गया, वहीं बदवार को महिला ने थाना साड़े में सिकायती पत्र देते जगड़ा हुआ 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 जगड़ा अब आपका मेका जी है? हाँ अब कहा हम पासी के बना है? अच्छा आपके पती को क्या नाप है? एमारे रामा सरे जी? जी रामा सरे तो उसने विवाद हुआ? वह कई वाद सर जी परदान जी बलायागी तो परदान जी कहान की चलो टिटकितमन्ट करा ले तो नापर रहे वह बाईया है कव भी ती चोटी है तो लिवा के जाती रहांता हूं नटगर में राम अतार के दर्वाजे लाथी चलाती है लाथी चलाती है लें पुल हरी चला है रेंडू आरे